Namskar dosto, main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों, ydi aapne apne Gmail account ko apne telegram account se attach kiya hua he, यानी दोस्तों आपके Gmail account पर जितनी भी मेल्स आती हैं वे आपके telegram account पर भी आती हैं। लेकिन दोस्तों अब आप उसे बंद करना चाहते हैं, यानी आप चाहते हैं कि जब भी आपके Gmail account पर कोई मेल आए तो वह आपके telegram account पर ना आए। तो दोस्तों आप किस तरह से उसे स्टॉप कर सकते हैं, यानी किस तरह से आप उसे बंद कर सकते हैं, आज की इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो दोस्तों ydi आप भी इसके बारे में जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस video के अंत तक। तो दोस्तों ऐसा हम कैसे कर सकते हैं यह जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपसे हमेशा की तरह एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, ydi आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर न करते हुए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों ydi aapne apne Gmail account ko apne telegram account se attach kiya hua he तो दोस्तों जितनी भी आपके Gmail account पर मेल आती हैं वो आपके telegram account पर भी आती होंगी। लेकिन दोस्तों ydi आप उसे बंद करना चाहते हैं, यानी दोस्तों आप चाहते हैं कि अब जब भी हमारे Gmail account पर कोई मेल आए तो वह हमारे telegram account पर ना आए, तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको आना है अपने telegram में। दोस्तों telegram में आने के बाद आपको ओपन कर लेना है Gmail bot. दोस्तों Gmail bot के बारे में ydi आप नहीं जानते हैं तो दोस्तों मैंने पहले ही एक वीडियो बनाई हुई है, आपको वह वीडियो आई बटन में मिल जाएगी कि Gmail bot से आप अपनी Gmail को कैसे अटैच कर सकते हैं। तो दोस्तों अपने Gmail bot में आने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर दोस्तों मैसेज बॉक्स में क्लिक करना है और यहाँ पर एक कमांड देनी है। दोस्तों कमांड में सबसे पहले आपको लगा लेना है स्लैश। दोस्तों स्लैश लगाने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है स्टॉप। दोस्तों स्टॉप लिखने के बाद आपको इसे सेंड कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप स्टॉप लिख के यहाँ पर सेंड करेंगे तो इस तरह का आपके सामने मैसेज खुलकर आएगा, जिसमें दोस्तों आपको यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर revoke permissions का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आपको ओपन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे तो आप एक नए पेज पर पहुंच जाएंगे, जिसमें दोस्तों आपको थोड़ा नीचे आना है और नीचे आने के बाद ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ होगा Gmail bot for Telegram. तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक रिमूव एक्सेस का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो Gmail आईडी है इस telegram bot से हट जाएगी। यानी दोस्तों अब आपके Gmail account पर जितने भी मेल आएंगे वो आपके telegram account पर नहीं आएंगे। तो दोस्तों यदि आप भी ऐसा करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।